जोस्तों वन चेप्टर इन वन शॉट स्रीज में आपका स्वागत है आज हम लोग क्लासिक साइन्स का चेप्टर नमर 15 को डिविजन करने वाले हैं जिसका नाम है गारवेज इन एंड गारवेज आउट इस चेप्टर के नाम से ही पता चल रहा है हम लोग अक्च्वल में गा कितने टाइबस कोज तैंगे इंट्रॉक्शन की णरता क्या है कर्वेज का मतलब क्या होता है वेस्ट प्रोड़क्ट जो तो हमारे लिए यूजफुल नहीं है this means the product which is no longer of any use इस वह product जो हमारे लिए कोई आगे यूजफुल नहीं है उसे हम लोग क्या बोलते हैं west product और west product को हम लोग क्या बोलते हैं garbage we all collect garbage in our houses in dustwinds हम लोग जो है garbage dustwinds में जातर collect करते हैं in dustwind we keep all type of garbage together like tea leaves, dappers, dry leaves, milk polythene, food west etc मतलब कि हम लोग जितने भी घर में west product होता है हम उसको collect करके एक dustwind में रख देते हैं अलग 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 टैप के जो west product होते हैं जैसे कि हम लोग dappers भी उसी एक ही काचरे में फेकते हैं लपते भी एक ही कपडे dustwind में रखते हैं and then polythene बड़ा सब भी एक ही कप मतलब की dustwind में लख रखते हैं in this collection of garbage there is some part of waste which can be reused so we have to segregate the waste in this chapter we will study how to tackle in this garbage so that it will not harm our environment it will form our environment it will directly affect us मतलब कि हमने अभी देखा कि हमारे घर में जो भी dust garbage होते हैं हम लोग dustwind में collect कर लेते हैं और उस dustwind में जितने भी टैप्स के waste होते हैं वह सब में collect कर लेते including polythene भी और हम लोग dappers भी और अलगलग leaves भी तो इसमें कुछ-कुछ ऐसे भी garbage होते हैं waste product होता है जो हमारे लिए reusable होता है जो कि हम लोग को हम reuse करना चाहिए और इस चप्टर हम लोग इसी बारे में देखेंगे कि जो garbage है ना garbage हम लोग को कैसे collect करना चाहिए कैसे इसको fake ना चाहिए ताकि हमारे environment के आ रहे clean रहे और environment के कोई effect ना हो और garbage हमारे environment के लिए कितना dangerous है आप सभी जानते ही है तो अक्चल में ये चप्टर तो आपको क्या करते हैं class के basis पे तो important है ही लेकिन अगर आप other class से भी है और अगर आप generally आपको ये knowledge होनी चाहिए how to trade with garbage हम लोग को garbage के साथ कैसे क्या करना चाहिए whatever चली हम लोग garbage को के types को और garbage को आपको किस तरह से use करना चाहिए किस तरह से fakeना चाहिए इसके बारे हम लोग देखते हैं first of all garbage का source क्या है garbage कहां कहां से आता है तो पहला आता है domestic waste domestic waste मतलब एक्चोने जो हमारे लिए daily life में हम लोग waste मतलब की जो होता है जैसे कि kitchen west में हम लोग जैसे कि मान लोग peeling जो भी कोई vegetable से उसका pile करके फेकते हैं तो वो सब जो हता है domestic west में आ जाता है unnecessary thing जो हमारे घर में ज़रूरी चीज नहीं होता वो सब चीज किसे में आ जाता है domestic west में आता है industrial west इंडस्ट्री से जो west निकलते हैं उसे हम लोग क्या बोलते है Em23 और हमारे घर से जो west निकलतो है domestic west और उसके लाद आता है community west यह क्या होता है जो एक group of people के थूँआ वेस्ट निकाला जाता है जैसे कि हॉस्पिटल अगर हॉस्पिटल जाते हो तो हॉस्पिटल ने बहुत सारी लोग होते हैं और वो सब अपने-अपने अलग-अलग मतलुग गार्वेज थ्रो करते हैं फिकते हैं या फिर गर्वेज उसका होता है तो वो किसमें वैस्ट मनादा जायागा community वैस्ट में जायागा कोई ओफिस है तो ओफिस में अलग-अलग people क्या कर रहे हैं तो वो होजागा community वैस्ट चौथा आता है agriculture which क्या होता है शूख खेती करने में तो फिर उसका जो भूशा होता है, वो एक परकार का वेष्ट ही होताए ह। लोग़ों से यूज कर लेते हैं, लोग लिंटेंज से धान अभी कटा है, धान कटेगा, उसका जो पुआल होता है, ज्यानतर मतलब की जो मवेशी होती है वो भी नहीं कहती है, तो लोग की अगढ the electrical bills जो भी होता है जो हमारे लिए जिलेस होता है वह क्या होता है एल्acer काप विलेक्ट्रिकल माला Speaks थो तूट गयाँ और उसका तो उसका यूज होगा नहीं तो वह क्या पढ़ाका वेस्ट हो गया ये जो था on the basis, मतलब classification of garbage, on the basis of source, you can say, इसको इस तरह से कर जकते हो, लेकिन हम देखेंगे classification of garbage, तो we have classified the into two categories, मतलब कि हम लोग जो west को दो category में classify करते हैं, पहला होता है biodegradable west और दूसरा होता है non-biodegradable west, इसको हम लोग क्या करेंगे, आगे हम लोग देखेंगे biodegradable west क्या होता है, तो पहले हम देखेंगे biodegradable west को देखेंगे, BioDrial West क्या होता है bisexual West means Useful West This is the West That can be Reused or Recycle मतलव कि BioDrial West जो है ये Use होता है मतलव कि Garbage का मतलब भी हुआ West Garbage का मतलब भी क्या हुआ West तब ये Useful कैसे हो सकता है इसका मतलब ये हुआ कि ये हमारे लिए Useful नहीं है लेकिन हम इसे Useful بना सकते है तो जिस West जो हमारे लिए West यूजब लेसे वो तो मतलब कि यह garbage हो गया लिकिन जो garbage को हम लोग daily life में use कर सकते हैं उस West को हम लोग क्या बोलते हैं? बाइड़ेबल West और यह reusable West होता है अगला या फिर इसे आप recycle या reuse कह सकते हैं जैसे मैंने बता दिया बाइडेडेडेडेडेडेडेडेडेडेडेडेडेडेडेडेडेडेडेडेडेडेडेडेडेडेडेडेडेडेडेडेडेडेडेडेडेडेडेडेडेडेडेडेडेडेडेडेडेडेडेडेडेडेडेडेडेडेडेडेडेडेडेडेडेडेडेडेडेडेडेडेड हम लोग इसको अच्छे से डिसकूस करेंगे कि हमारे लिए कैसे यूज भूल ओआ ठीक है कि ईंसे वेक्स मतलब कि बाइडियोल वेस्ट क मैं कैसे यूज कर सकते हैं अलग-लग तरीके से यूज कर सकते तो directly कैसे use कर सकते हैं जैसे एक्जामपल लिये हैं अगर कोई मानलो की tea leaf है मतलब की चाय पत्ती है अगर हम लोग को चाय बन गया अब यह tea leaf क्या हो गया चाय बनाने के बाद वह best हो जाता है उस best कोड़ हम plant में दे देते हैं तो वह क्या हो जाता है तो उस plant के लिए useful होता है ग्रो हो जाएगा और यह best भी हम लोग का यूज हो गया ती मतलब यह तो वेस्ट था चाय बन गया यह वेस्ट हो गया लेकिन अगर हम इसको plant के रूप में देते हैं हमारे ले क्या हो जाएगा usable हो गया तो मतलब हम लोग बायोडिगल वेस्ट को directly इस तरह से यूज कर सकते हैं paper west can be used in art और craft मतलब कि जो paper west होते हैं जो कूट होते हैं जो paper होते हैं उसको आप art या craft में आप यूज कर सकते हो fruits and vegetable west can be used as manure to plants मतलब कि यह जो हम लोग क्या कहते हैं peeling of fruits देखे थे या फिर vegetables देखे थे इसके हम manure बना सकते हैं मैन्योर कैसे बनाएंगे तो वर्मी कंपोस्ट देखेंगे तो उस्व चीज आगे देखें कि वर्मी कंपोस्ट उसमें क्या करेंगे हम लोग इस चरप चुजो का यूज करके हम लोग उसकिन भालाएंगे और खेट के लिए हमारी हेलफूल होगा तो बाइटरीडेडरीबल को हम लोग इस तरह से यूज कर सकते हैं let's have a look some example of biodegradable waste कुछ example हम लोग देखते हैं biodegradable waste का जिसी के हम लोग pencil खिछिलते हैं इस तरह से तो भी भी क्या होगा biodegradable paper हम लोग usually होता है मतलब paper जो खराब writing के वज़ाद से हम लोग fake देते हैं तो देख लिए अब आता है non-biodegradable waste या फिर इसको हम लोग non-useable non-useful waste भी कह सकते हैं यह क्या होता है तो non-biodegradable waste non-biodegradable waste means not useful मतलब कि जो हमारे लिए वेस्ट uses useful ना हो था हम लोग पीछे देख ले थे यह सब जो वेस्ट था इस सब चीजों का हम लोग यूज कर सकते थे लेकिन हम लोग non-biodegradable waste को यूज नहीं कर सकते कैसे नहीं कर सकते हैं उसको हम लोग देखेंगे non-biodegradable waste consists of non-useful part waste like polythene bag broken twice broken glass aluminium file paper piece of cloths etc मतलब कि अगर हम polythene से समान ला लिए बजार से कोई समान ला ले polythene bag में और वो समान हम लोग निकाल लिए और polythene bag वो जो है अमारा वो useless हो गया आप polythene bag को हम लोग कहां यूज करेंगे क्योंकि हम polythene bag तो दुकान भी लेकर नहीं क्यों को दुकान दर आप नहीं देते हैं हम इसका यूज नहीं करते हैं और यह हमारे ले कहीं यूज नहीं होता है कोई खिलोना तूट गया तो उस खिलोना को हम क्या करेंगे हम लोग क्या करते हैं जस्ट ऐसे थ्रो कर देते हैं और हमारे लिए वो कहीं पर यूज नहीं ह कर सकते हैं यह सब वेस्ट कम कहीं भी यूज नहीं कर सकते हैं प्लास्टिक जो भी वेस्ट हो गया उसका प्रियूज नहीं कर सकते हो मतलब कि प्लास्टिक वेस्ट होता है यह हमेशा रियूज नहीं की जा सकते हैं और प्लास्टिक बोटल में कितना दिन पानी पीते हैं पर उसको फेक देशे़ ला लेते तो फेक दिन वोड़ ऑट वह अब जाता है वेस्ट बन जाता है कोई कभी कभी वह collect करके फिर उसको sold करके उसका reuse कर लिया जाता है लेकिन most of the time वह reusable नहीं होता है है ना अगला है let's look at अब हम क्या करेंगे अलग-अलग types को क्या करेंगे यहां पर non-biodusible vest को देखेंगे अब देखो यहां पर aluminum foil हम क्या करते है फूड लाते है तब यह हमारे लिए क्या होता है useless हो जाता है अगर हम दुकान से समान ले आते हैं इसमें जो polythry मिलता है यह क्या होता है useless हो जाता है और यह reusable नहीं होता है अगर कोई toy खड़ीदे और यह toy हमारे लिए क्या है useless हो जाता है ग्लास अगर मालो हम मतलब पानी वला ग्लास अगर यह तूट गया त्फिर यह क्या हो जाता है useless हो जाता है हमारे लिए लिए नहीं करते है इसको अलग अलग हमको फेकने चाहिए एक साथ मिला दोगे पता ही नहीं चलेगा कौन बायोडुडिवल मतलब कि यह दुरों mix up हो जाएगा अगर हम इसको use कभी करते हमारा बायोडुडिवल वेस्ट नहीं use हो पाएगा और फिर बायोडुडिवल वेस्ट भी क्या हो जाएगा फेका चला जाएगा तो इसलिए हम लोग को कैसा होना बायोडुडिवल वेस्ट को separately हमको collect करना चाहिए अब आज जाता है composting, composting क्या होता है हमने बताया था पीसे कि जो कहा कहते है बायोडुडिवल वेस्ट होता है उसको manure के लिए use कर लिया जाता है अब यह compost क्या होता है इसका हम लोग देखते है composting is a process to use the biological waste by converting into manure मतलब कि compost जो है वो क्या है process है यह compost एक process है process वाद जो कोई result आएगा उस result हम लोग क्या बोलते है manure बोलते है manure generally confusion ही होता है एकसर compost क्या होता है manure क्या होता है तो यह compost process है और इस process का कुछ रिजल्ट होगा process मानलों एक पर लाठा का काम है काम के बाद जो result आएगा उसे लोग manure बोलते है ठीक है और compost किसका process है तो बायोडुडिवल वेस्ट का process होता है मतलब कि इस परकार का जो मतलब की वेस्ट होता है यह कुछ प्लान्ट के लिए क्या होता है बहुत ही यूजफूल होता है यह प्लान्ट को न्यूट्रियंट भी प्रोवाइड करता है manure help the plant to grow by increasing soil fertility मैंक्योर कैसे प्लान्ट को help करता है यह soil के fertility को बढ़ा देता है प्लान्ट का fertility बढ़ेगा तो प्लान्ट भी क्या होता है अच्छे लेवल में grow होता है let's discuss the process of composting step by step मतलब कि हम लोग अब composting करें कैसे इसका कुछ step दिया गया है उसको हम लोग देखते हैं कि कैसे हो मतलब कि हम लोग को compost में से manure बना सकते हैं अब दिखे रहा होगा मैं तो छोटा कर देता हूं अब दिख रहा होगा यहां पर मैंने एक बरा सा कंटेनर ले लेंगे उसके बाद put all the animal waste food waste dry leaves etc in the container मतलब कि हम मुको इस container में जितने भी animal waste होते मतलब गोबर वगड़ सब हो गया या फिर food waste जैसे एक मालब फिलिंग fruit का जो छिलका होता है वो सब चीज़े में हम दे सकते हैं या फिर जो सुखा पत्ता होता है वो समें इसमें दे सकते हैं क्या नहीं दे सकते हैं मतलब कि ये जो क्या कहते हैं आपको हमने इसमें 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 तो हमको दिसान रहुक्द को मिक्रोचनीजम इसमें नहीं दे ना है और macro organism को attract कौन दो करता है meat बड़ा सब attract करते है जाट ही हमको इसमें मिक्स अप करना है No, mix the ingredients प्रोपरली मतलब कि हम लोगे इसमें मतलब कि दिया था उसको हमको प्रोपरली क्या करना है mix करना है, मिला देना है add some water to the waste in order to create some moisture मतलब कि इसमें हमको क्या करना है थोड़ा सा water add करना है ताकि क्या हो जाए moisture आपको इसे मिल जाए after that, now cover it with swell मतलब कि हमको क्या करना है इससे फिर swell से cover करना ओपर से ढग देना है then take care of this compost pile मतलब कि हमको अच्छे से इस compost क्या करना है ध्यान रखना है regularly मतलब कुछ समय समय पर हमको क्या करना है इसको mix up करना है after some day you will notice the dark soil that smell like earth is your final product which is known as manure कुछ दिन बाद आप देखोगे कि यह जो हमारा mixer था यह mixer क्या हो जाएगा आपको dark color का देखने कुलेगा क्या देखने कुलेगा dark color का और मिट्टी जिस तरह से smell करता है उसी तरह से यह भी आपको smell करने लएगा मतलब आप समझ जाओ कि हमारा manure बन गया हमारा खाद बन गया मतलब कि उसके बाद यह जो dark color का आपको बन जाता है इसके बाद आप इसको कहीं पर भी मिक्स कर सकते हो इसे humus भी कहा जाता है क्या कहा जाता है humus जब आप swail पढ़ोगे तो swail में इसे humus भी consider कर ली जाती एक्चलों humus भी यही होता है यह humus होता है यह swail के fertility को बढ़ा देता है हमारा यहाँ पर क्या होगा compost ready हो गया manure ready हो गया अब इसको जहाँ पर भी mix अप करना है उस वाइल हमको इसका क्या करना है mix कर देना और देन हम वाणा पर हमारा plant कैसा होगा अच्छे तरीके से grow होगा the process of rotting and conversion of biodegradable waste into manure is called composting compost क्या होता है हमने बता दिया compost process होता है manure बनाने का इसका आप दूसरा definition इस तरह से लिख सकते हो compost is the process of rotting and conversion of biodegradable waste into manure मतलब कि हम जो अभी पत्ता वर्दस इसमें सुखा डाले थे वो क्या हो जाता है सर जाता है तो rotting मतलब होता है सर न मतलब सर के एक in biodegradable waste में convert होके वो manure में convert हो जाता है वर्मी compost क्या होता है हमने composting देख लिया manure बनाने का जो process होता है अब वर्मी compost क्या होता है तो वर्मी composting is the process where decomposition of biodegradable waste is done by using earthworms मतलब कि हम यहाँ पे किसी का use नहीं करते just mix करके हम लोग क्या कर रहे थे manure बना रहे थे उसे हम क्या बोलतेंगे composting लेकिन अगर हम manure बनाने के लिए वर्मी मतलब कि यहाँ पे आप देखे होंगे earthworm का use करके अगर हम इसका compost बनाए तो वो क्या हो जाता आपका वर्मी compost हो जाता है दिरुनाब differences यह है उसमें कोछ use नहीं करते थे इसमें हम लोग earthworm का use करते हैं मतलब कि जैसा कि हम जो यह compost है यह compost हम earthworm के थुरू बना रहे हैं यहां पर हम यह compost बनाएंगे वहां का environment ऐसा बनाना पड़ेगा हमको जो earthworm के लिए क्या हो suitable हो ठीक है यहां पे हम कहीं पर भी container लेते थे और यहां पर बना देते लेकिन इसके लिए हमको बहुत चाहरी चीजों का ध्यान रखना पड़ेगा नहीं तो यह अगर earthworm मड़ गया तो फिर वह compost वह वाला बनेगा ही नहीं फिर वर्मी कंपोस्ट नहीं बनेगा इसलिए हमको earthworm को बचाने के लिए हां का environment earthworm के suitable होना चाहिए ठीक है अब हम इसका step by step process देखते हैं कि हम लोग क्या क्या करना चाहिए वर्मी कंपोस्ट बनाने के लिए take the big container first of all similarly हमको क्या करना एक बड़ा सा container ले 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 लिए कोई वितकर नहीं इसमें हमको क्या करने container ले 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 add a layer of sand in order to create a home for earthworm हमको क्या करना है इसमें कुछ मतलब की क्या करते हैं earthworm का मतलब की sand का कुछ layer इसमें क्या कर देना है ताकि earthworm क्या कर सके इसका मतलब की environment में रह सके earthworm easily इसमें survive कर पाए इसलिए हमको एक layer डालना होगा इसका sand का after that now add little amount of water in sand to create some moisture 11 I'm определ想 that feeling of moisture in the the pure amount of waterถ根 moisture हे इसेफिने में क्या कर ना है इसमें मोईस्टर होजाए इसमें it 에न्टर आजाए में into a container मतलब कीणि थेंवट को इसमें डाल देना है जो एणिवटां करना है यह एड़ HC रस पीकल मतलब अचार टैप से खटा टैप से इसमें नहीं देना है milk product इसमें क्या करना है add नहीं करना है यह सब सीज हमको add नहीं करना है अगर आप यह इस सीज को add कर दोगे न तो earthworm क्या हो जाएगा मड जाएगा फिर आपका Warming Compost नहीं बनेगा तो धियान रखना यह सब सी मतलब कि क्या हो आपको इसमें mix-up ना हो इन इंडिटिव एस दे can hard earthworm मतलब कि इस सब क्या करता है earthworm को harm करता है रिटेज हम लोग इसको add नहीं करना चाहिए after the जब यह mixer बन जाएगा हमारा तो समें हम क्या करेंगा earthworm को add करेंगे now keep adding the mixing of ingredients at regular interval फिल हमको क्या करना है वो जो ingredients हम मिला हुए थे west product उसको क्या करना है हमको अच्छे से गिन पर दे दिन मिलाना है now we'll notice within a month or once will be doubled मतलब कि आप कुछ दिन बात देखोगे कि वहाँ इसमें जो earthworm है इस container जो earthworm होगा वो क्या होजा दो दिन दो गुना हो जाएगा मतलब आप 10 दोगे तो 20 earthworm वहाँ पे हो जाएगा then place some vegetables west in the corner of a pit and as a result the entire earthworm will shift to the vegetable west मतलब कि फिर जब हम इसके करेंगे तो इसके corner पे क्या कर देंगे हमको इस corner में क्या करना है थोड़ा सा vegetable west दे देना है क्यूंकि इधर आधर मतलब कि earthworm होगा वो कहाँ shift हो जाए उस food में shift हो जाए remove the compost from the waxed corner मतलब कि जैसे ही सभी earthworm इधर आ जाएगा हमको इधर क्या करना है सभी मतलब कि compost को बाहर निकाल लेना है dark soil like vermicomposes लेट आप देखो कि दोगुना हो जाता है क्या earthworm आप देखो कि यह जो आपका mixer था ना यह dark color का हो जाएगा और यह आपका vermicompose ready है तो vermicompose पुरा-पुरा process समझ एक कैसे क्या हमको करना होता है यह पुरा-पुरा step था vermicompose बनाने का हम आगे बढ़ते हैं और हम देखते हैं landfills क्या होता है इस चीज़ को हम लोग समझते हैं landfills क्या होता है तो landfills are made to handle the non-biodegradable waste मतलब की landfills एक मतलब की way है क्या है जैसे हमने देखा कि जो biodegradable था वो क्या होता था हम लोग कंपोस्ट में यूज कर रहे थे लेकिन non-biodegradable का क्या होगा यह तो और भी ज्यादा hardful होता है हमारे environment के लिए जिसको हम कैसे खतम करेंगे जिसको landfills के थ्रू क्या क्या जाता है खतम क्या जाता है जैसे कि हम लोग क्या करते हैं गौण देहात में तुरसा गड़ा ढ़ोंग खोद लेते हैं उसमें वो चीज डाल देते हैं सिमिलरली यहां पर भी वही हो रही है और वही चीजें होती है समझो पहले लैंट ही में टू हैंडल दा नॉन बाइटिगल वेस्ट को हैंडल करने के लिए लैंड फिल की यूज की जाती है स्वीपर्स कलेक्ट गार्वेज फ्रम आवर हाउस मतलब की जो स्वीपर होता है जो मतलब देखते हैं कच्रा वाले ले जाता है गाड़ी वाला है घर से कच्रा निकाल यह क्या करता है नॉन बाइटिगल वेस्ट को क्या करता है यहां पे जाय को अलग कर लेटा है गिरा देगा उस नॉन बाइटिगल मेटेल को और वाले लैंड फिल बोलते है Landfill is the open area built on the top of the ground to dispose the garbage मतलब कि यह क्या होता है Top land of area से इसको इसमें भल भर दे जाता है ताकि हमारा garbage गाँज़ दिस्पोज हो जाए It is built in such a way that it should not affect our surrounding और इसको इस तरह से बनाया जाता है कि हमारी surrounding को यह affect नहीं करेगा हमारे environment को कोई दिक्कत नहीं पहुचाएगा Once the landfill fill is full Then cover it with a layer of soil for the next 20-30 years No building is constructed on it मतलब कि एक बार मतलब कि क्या होता है जिस तरह से हमारा land होता है गड़ा टैप से इसमें क्या होता है Non-bioral material देरे-देरे भढ़ा जाता है इसको इस तरह से बनाया जाता है यह हमारे area पे कोई मतलब की environment को effect ना करे यह जो है ना outside of village का मतलब township इसको बनाया जाता है फिर उसके उपर क्या करता है जब यह landfill पुड़ा इसना तक भड़ गया इसको उपर एक soil का क्या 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 जाता है इसको उपर एक layer दे जाता है जब soil का layer दे जब फिर इसको 20-35 साल के लिए इसको गया कर देते हैं छोड़ देते हैं और फिर यहां पे कोई घर बनाने को क्या करता है नहीं अलोग किया जाता है 20-30 साल यहां पे आप कोई घर नहीं बना सकते हो फिर 20-30 सलवा जिसको हम लोग यूज करते हैं अलग लग वे के लिए ते यह होता है landfill जिस तरह से हम लोग compost क्या कर रहे थे बायोडिडिडिबल के लिए यूज कर रहे थे उसलिए landfill किसके लिए यूज किया जाता है अब आगे परेंगे reducing garbage मतलब कि हम लोग garbage को कैसे reduce कर सकते हैं क्या-kya methods है हम लोग को garbage reduce करने का reduce garbage को क्या करते हैं अब recycle कह सकते हैं मतलब कि हम लोग important ways है garbage को reduce करने का वो है recycle क्योंकि हम लोग daily use देशे कि मानलो हम लोग Delhi समान सब्जी बड़ा सब मार्केट से लाएंगा ही लाएंगा यह क्या है mandatory है और वो लाएंगे तो polythene में ही लाएंगे किसमें लाएंगे पॉलिथेन में अब देखो यह तो वश्ट होगा ही होगा लेकिन अगर हम यही पॉलिथीन को बार बार मार्केट ले जाएं वो बार बार मार्केट से समान लेका हैं तो पॉलिथीन तो एक ही वेस्ट हुआना नहीं तो हम डेली डेली अलग लोग पॉलिथीन लाएंगे तो वेस्ट क्या होता है ज्यादा बनता है मतलब कि गार्वेज को रेड्यूस करने का मेथड है वो है रियूजबल या फिर रिसाइकल तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं यह हमारा क्या अच्पर प्राइम ड्यूटी है फंडामेंटल यू कंसे की वर्क है इसे आप कह सकते हो जो कि हमारे देश को क्या बनाना है गार्वेज फ्री बनाना है कचरा बड़े से ज़्यादा इधर दर नहीं फेकना है here are certain steps that everyone can take in order to make clean city clean मतलब कि यहाँ आप हमने कुछ step दिया है आपको इस step के तुरू आप क्या कर सकते हो अपने आसपास के गाउं सहर महले को क्या कर सकते हो clean कर सकते हो और यह चीज़ें आपको समझ में समझना चाहिए है ना जिससे क्या होगा हमारा clean रहेगा और clean environment में healthy रह क्या क्या करना चाहिए यहाँ पर कुछ steps दिये हैं उसको आपको follow करना चाहिए first of all stop throwing unnecessary thing मतलब कि हम लोग क्या करते हैं जो हमारे useless होता है वो हम इधर उधर जतरतर क्या कर देते हैं फेक देते हैं लेकिन यह सा हमको नहीं करना चाहिए दूसरा reuse the old paper in fun activities हमको क्या करना चाहि चेंज the refill of pen instead of throwing pen हम लोग क्या करते हैं उसमें refill खतम दूसरा पैन खड़ी लेते हैं अब वह जो पैन का बाहर वाला plastic था वह हम फेक देते हैं जो हमारे लिए क्या है unhealthy है वो गलत है हमको क्या करना चाहिए दूसरा refill करना चाहिए और उसको योज करना चाहिए यह भी मतलब क मतलब की छोटे छोटे कदम से ही कोई बड़ी चीज़े हासिल की या सकती है आपको लगए कौन सी बड़ी बात है आप ये सब कड़के clean कर सकते हो छोटे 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 सीज़ों से ही मुंद बुंद ही घरा बड़ता आ आप ये छोटी छोटे चीज़ को care करने लग तो क्लास्मेट वर्टासाफ का यूज करते हैं नहीं हम लोगको 10 रुपय वण एक recycle आती है उसका प्रवय में मिल जाते हैं आपको तो हम लोग को रफ के लिए जनराली वह सब चीज़े यूज़ करना चाहिए ताकि क्या हो सके environment हमारा सही रह सके क्योंकि कापी वरा समय क्या होता है कि पेड़ पोदे काट कहीं कापी बनाये जाते हैं अगर हम किस तरह से यूज़ कड़े तो हमारा पेड़ पोदे भी बचेंगे उससे environment क्या होगा सही होगा तो मतलब indirectly हम लोग क्या करेंगे कुछ बेटर ही करेंगे अग आगे आता है प्लास्टिक, अब प्लास्टिक क्या होता है, में सरदर्द यह है हमारे इंवार्मेंट के लिए प्लास्टिक, क्योंकि हम लोग पेपर सब तो रियूज हो सकता है, रिसैकल होगा या फिर डिकंपोज हो जाएगा, लेकिन प्लास्टिक नहीं होता है, इसके to the environment, मतलब कि हमारे environment के लिए, हमारे surrounding के लिए इस सबसे ज्यादा खतरनाक है, it cannot be recycle, इसको हम recycle नहीं कर सकते हैं, that is why it is very important to minimize the useful, हम लोग paper सब का recycle कर लेते हैं, leak in plastic का करता ही recycle नहीं कर सकते हैं, इसलिए हम लोग को plastic यूज करने से avoid करना चाहिए, मतलब plastic बहुत कम यूज करना चाहिए, it is impossible to ban the use of plastic, but we can minimize its use, आपके दिमाग में ये आ रहाएगा, कि जब plastic हमारे लिए इतना खतरनाक है, तो हम इसको ban क्यों नहीं कर देते हैं, देखो बाई, plastic अगर ban हो जाएगे, तो फिर बहुत सारे चीजे हैं, जो हम नहीं कर पाएंगे, plastic के बिना, plastic हमारी life के लिए mandatory भी है, तो हम ज्यादा क्या होता है, नहीं use करना चाहिए, that is where ban नहीं कर सकते हैं, क्योंकि plastic के बिना हम life जिन्दा नहीं रह पाएंगा, ऐसे समझ जाओ, that is where plastic mandatory है, हम लोग इसको ban नहीं कर सकते हैं, लीकिन uses को minimize कर सकते हैं, कम use करेंगे, तो यह better होगा, जैसे कि हमारा electricity है, electricity का जो wide होता है, उसके ऊपर जो cover होता है, वो cover क्या होता है, plastic का बना होता है, हम लोग эgado plastic के भी से use करते हैं, खाना बनाते हैं, तो खाना पकरने वाला जो होता है, प्लास्टिक होता, नहीं होगा तो फिर वो खाना बनेगा नहीं, तो generally हम लोग daily life में जो यह सब चीजे यूजेज है, यह सब बिना, यह समय प्लास्टिक नहीं रहेगा, तो फिर बड़ी दिक्कते हो जाएगी, ना, यहाँ प्लास्टिक mandatory है, हम लोग को क्या करना चाहिए, कम करना चाहिए वह हमको बैन इसे नहीं कर सकते हैं अगला इस्टेफ है डांट इस्टेफ यूजिंग प्लास्टिक वैग इस्टेफ यूज पेपर बैग हम लोग को अब इलेक्टिसीट में तो वायर में प्लास्टिक रहेगा ही रहेगा हम लोग जो कुछ अधर वर्क से प् हम लोग प्लास्टिक वैग यूज करते हैं प्लास्टिक वैग के जगह हम लोग को पेपर बैग यूज करना चाहिए एक समय आया था कि इंडिया में बैन हुई थी प्लास्टिक पॉलिक्टिम रहा था तो उस टेमें पेपर का बैग बहुत मस्वा उससे क्या हुआ कि लुप्लैस्टिक यूज़ी निकरना है। हम लोग को पेपर व्याग करना ना है। दूसरा कि रूर्ण धून अनन Necessary प्लास्टिक कि नह सथा कुफर। मतलब कि जो हमारे लिए plastic यूजफूल भी है, कभी कि हम लोग इधर उदर फेक देते हैं, या फिर आसपास में इधर उदर फेक देते हैं लेकिन हम लोग को plastic को क्या करना चाहिए? कभी फेकना चाहिए, जो हमारे लिए जरूर ही हो मतलब कि plastic को फेकना mandatory हो अगर plastic को रख सकते हो रखना है नहीं अगर फेकना है तो हमको एक dustbin में एक proper way में फेकना चाहिए जैसे कि मतलब कि हमको इस तरह से इधर उधर नहीं फेकना चाहिए जैसे कि for example आप ले सकते हो don't change pan frequently rather change the refill मतलब कि हम लोग pan यूज करके फेक देते हैं हम लोग को pan नहीं change करना चाहिए refill change करना चाहिए ताकि क्या हो जाए वो pan का प्लास्टिक हो हम लोग क्या करेंगे यूज कर सकते है तो यह होता है मतलब कि जिस तरह से अभी और प्लास्टिक गार्विं और इनिमलो इनिमल्स बड्स तें मतलब कि प्लास्टिक बैज का जो गाडवेज होता है वो एनिमल वर अगर खा लेता है तो वो उसको क्या कर देता है मार देता है क्योंकि प्लास्टिक को पचाने की किसी में शमता नहीं होती है है ना सब सुत्रमुर्ग नहीं है जो मतलब की क्या कहते हैं पत्थर ही पचा लेगा तो स रहा है दोंट श्टोर कुख फूद इंप्लास्टिक कंटेनर एज होट फूड वें कंटेनर कंटेमिनेट विद प्लास्टिक रिलीज हर्फूल गास दिस इस इस दो में काउज ऑफ कैंसर हम लोग को क्या करना चाहिए कोई फूड जो है वह फूड हम जब कुक कर लेते हैं त आगे बढ़ते हैं और देखते हैं रिसाइकल रियूज और रियूज और रियूज और रियूज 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 और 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 In order to solve the, save the environment, 3R are extremely useful. मतलब कि हम अगर environment को अच्छा बनाना चाहिए, अगर आप eco-friendly हो और आप environment को बचाना चाहते हो तो आपको 3R role भी क्या करना चाहिए? फोलो करना चाहिए, यह हमारे environment के लिए बहुत ही effective तरीका है. कोई भी मतलब की garbage जो इसके लिए क्या होता है? effective तरीका है. 3R में पहला आता है reduce. Reduce क्या होता है? By automated use, we mean one should reduce the unnecessary uses of natural resources. For example, unnecessary sharpening of pencil by kids just for fun. जैसे कि हम लोग को क्या करना चाहिए, जो भी चीज हमारे लिए useful नहीं है, necessary नहीं है, वो भी काम करते हैं और उससे क्या होता हम अपना कच्रा फैलाते हैं. इसी की example दिया है, हम लोग pencil को क्या करते हैं, बस छीलते रहते हैं, छीलते रहते हैं, क्यों? क्योंकि हमको मज़ा आता है छीलने में. अब बताओ, वो जो छिलका है, वो क्या है, एक परणर का, वेस्ट है, और ये वेस्ट हमारे लाग क्या था, unnecessary था, इसका ज़रूरी था, नहीं था, लेकिन हम उन्हें फ्यान के लिए क्या करते हैं, तो हम लोग को ज़रूरी चीज नहीं होता है, उसको क्या करना चाहिए, Instead of using fresh paper to play, kids can use old newspaper or old paper to make the plans, मतलब कि जब यह हम खेलते हैं, इसकोल वड़ा समयत, हम देखते हैं कि page का निया paper क्या करते हैं, फारते हैं और plane बना के उड़ाते हैं, वो एक पर अगर क्या हो जाता है, कुछ दिर उड़ाने बाद ऐसे ही छोड़ देते हैं, वो हमारे लिए west ब क्या करना चाहिए, उससे खेलना चाहिए, ताकि हम यह जो मतलब की necessary, यह मतलब की जो नया page यह आप यूज कर लियो, plane बना के, वो तो west बन गया, और यह west मतलब यह तो necessary verse नहीं था, क्यूंकि आप उस page का लिखने पर यूज कर सकते हैं, लेकिन एक west news paper, old newspaper है, तो इसक्शल कि हम लोग इसको reduce कर सकते हैं, मतलब की short way में हम यह कहना चाहिए, reduce मतलब होता है, कि हमको कम use करना चाहिए, कोई भी जो product है, उसको हमको कहा करना चाहिए, कम use करना चाहिए, दूसरा क्या आता है, recycle, यह क्या होता है, by the term recycle, we mean the recycle and reuse the natural process in different form, for example, minimize the use of polythene bank and rather than using a fresh polythene bank, every time we can use the one plot in white at number of times, मतलब की recycle मतलब होता है, कि हम इस किसी भी चीज़ को फिर से use करना, जैसे की हम लोग जो हैं, जैसे की polythene bag है, इसमें example दिया polythene bag का, पॉलिफे अगर आप देखोगे, हमको क्या करना चाहिए, जो चीज हम recycle नहीं कर सकते हैं, जो चीज हमको आणे पास है, हमको ट्रै करना चाहिए, उससे फिर से recycle करने की, हमको फिर से नया बनानी की, उससी चीज से, उससे क्या होगा, हमारा बैटर, मतलब की नया चीज तो पॉलिफे मान लोगे सब्सक्राइट, मतलब की क्या है? बढ़ जाता है इसके लिए हमको क्या करना चाहिए रिसाइकल का यूज करना चाहिए अगर कोई चीज फिर से यूज होड़ी है तो हमको रिसाइकल करके यूज करना चाहिए थार्ड माता है रियूज क्या होता है इसको देखते हैं यूज बार बार उसी को यूज करना जाये जैसे कि हम मार्केट जाते हैं पॉलिथिन लेके क्या जाते हैं अगर हम पहले दिन हमको पॉलिथिन गया था उसका समान निकाल के उस पॉलिथिन बैक को रखना चाहिए और दूसरे सただ जहें लेके जाना तो दूसरे मंको पॉलिथिन दिया वह रहा नहीं भी नहीं जाक करना एक भारबार यूज कर रहे नहीं एकी चीज अगर बार-बार यूज करें तो इसे हम बोलते हैं रियूज और हमको कचरा निकाल मतलब की गार्डवेश को कम करने के लिए रियूज हमको हमेशा करना से यह बैटर मैनर्स होती है बैटर चीज है जिससे कि हम क्या कर सकते हैं अपनी इभारबेंट को क्लीन कर सकते हैं इस इक साथ क्या होता है आपका चेप्टर क्या हो जाता है खतम हो जाता है और आपको समझ में आई होगी और अगर कोई स्लाइड नहीं बचा है मिन्स आपका चेप्टर क्या हो गया खतम हो गया आपको समझ में आगई फिर मिलेंगे नेक्स वीडियो में थैंक यू सु